देखिए आज तारिक कौन सा है 20 ठीक है तो मैंने 20 को एक वीडियो डाल देती हूँ ठीक है एक वीडियो डाल देती हूँ और सेम वीडियो मैं रिपीट करती हूँ 21 में फिर मैं सेम वीडियो डिपीट कर देती हूँ 22 में तो आपको कैसा लगेगा मतलब कि कहने के बाद एह ह अगर मैं सेम वीडियो डालता हूँ मेरा चैनल में तो आपको तो अच्छा नहीं लाएगा आप बोलेंगे सार सेम वीडियो आप दे रही है ऐसे ही मेरे साथ HDFC बैंक ने किया हाई मैं औरिंदा हूँ मेरा वीडियो में सुआगा थे देखे आज मैं आपको जो बताऊंगा पहली बार ये HDFC बैंक अभी कर रही है कस्टोमर्स है मैंने तो नहीं सुना मेरा किसी भी जो रिलेटिव है उसको भी ऐसा प्रॉबलम नहीं हुआ मेरे साथ ही ये प्रॉबलम हुआ है तो आज मैं आपको दिखाऊंगा क्या प्रॉबलम है और मुझे कौन सा प्री अपरूफ्ट केरिट कर मिला है और क्या क्या है तो इसके लिए आपको पहले जाना परता है HDFC bank का जो net banking है तो इसमें मैं पहले logging कर लेती हूँ मेरा HDFC bank में बहुत पुराना account है उस account मैं मुझे logging करना है इसके लिए continue to new यहाँ पर आपको जाना है तो net banking इसके बाद आपको user ID देना है तो मैं क्या करती हूँ मेरा user ID है वो मैं यहाँ पर दे देती हूँ ठीक है जो user ID है वो मैं अभी दे देती हूँ तो आप मेरा वीडियो पुरा देखी है क्योंकि इसमें पहली बार आपको HDFC bank जैसा इतना बड़ा bank यह करता है यह आपको पहली बार पता चल जाएगा क्या है इतना एक मतलब कि मुझे भी surprise हुआ था यह offer दे क्या है ना भरा bank यह कर दिया तो यही मैं आपको अभी सोचा के ठीक है आप लोगों को भी पता चलना चाहिए के bank भी ऐसा करती है तो अभी मैं already मेरा जो app है उसमें sorry मेरा जो है HDFC bank का वापे मैंने चला गया तो उसके बाद offer वाला एक option होता है देखिए offer वाला एक option है यह offer इसमें आप जाएए sorry sorry mutual fund चला गया नहीं offer में जाएए इसमें देखिए offer सा एक option है offer में जाएए offer में जाके देखिए एक offer मुझे मिला है देखिए get your HDFC bank card इसमें चूस करती हूँ अभी देखिए अभी देखिए वो page loading हो रही है तो आपको पता है HDFC bank का जो net banking का जो इतना अच्छा fast नहीं है जो axis bank दूसरा ICS bank का है तो delivery address as per your bank account यह दिखा रही है ठीक है तो मैं इसको back कर जाती हूँ फीर मैं आपको दिखाती हूँ delivery address तो आना नहीं चाहिए तो साइद मैंने पहले देखा उसलिए ठीक है मैं फीर से यहापे कोसिस करती हूँ क्या-क्या offer उन्होंने आपको दिखाता है नहीं तो मैंने skin shot राखा है कोई बात नहीं तो दिखी यहाँ पे लिखा हुआ है modify enter your register mobile number इसमें मुझे जो मेरा register mobile number है वो मुझे देना पड़ते है तो मैं क्या करती हूँ यहाँ पे दे देती हूँ मेरा register mobile number क्योंकि आपको pre-approved उसके बाद date of birth देना है ठीक है देखता हूँ OTP क्या है अभी लोडिंग हो रही है AXS bank में क्या है fast kaj होतے है और AXS bank में भी fast होते है मगर एक बन के HD FC देखेंड आप लोडिंगो बहुत लोडिंग हो रही है तो पहली बार आप ठीक है मैं मेरा वीडियो में रही है कोई बात नहीं इसको loading होने दीजिए कोई बात नहीं देखिए अभी भी loading ही देखा रही है तो देखिए अभी आ गया ठीक है और OTP भी आ गया ठीक है लोडिंग फिर से loading मैंने आपको पहले ही बताया के यह जो HDFC बैंक का net banking इतना फास्ट नहीं है दुसरा कोई बैंक से देखिए अभी भी loading अभी loading ही दिखा रही है तो ठीक है मैं कोई बात नहीं फिर भी ओएट करती हूँ देखती हूँ तो अभी देखिए अभी मुझे क्या है कॉंग्राचलेशन इवार प्री आप्रूब बिजनेस मानी वैक ठीक है इस बिजनेस मानी वैक एक आया है एन्वाल रेन्वाल फीड जीरो है उसके बात लाकी ठीक है यहाँ पर देखिए इट्स इट्स हांडेड परसन ऑनलाइन तू कैन यू कैन्ट कॉंप्लिट इस ट लेना है सारी कुछ मैं आपको यह वीडियो में बताऊंगा आप रही है मेरे वीडियो के साथ और इसका फीचर्स भी आपको बता है के रिडियम टू पॉइंट में टू पॉइंट मिलता है तू डिवाट पॉइंट मिलता है और क्या क्या है देखिए हंडेड ऑनलाइन 30,000 अगर मैं रिटेर स्पेंड कर देती हो एनवर्सरी एक साल में ठीक है और क्या क्या है फाइप आरपी और फ्वेल फाइप पॉइंट मिलता है फाइप परसंट कैश्बाग यूटिटी थाइसो रुपया हार मैने मिलता है तू मेक इसको अगर लाइफ टेम करना है तो 30, 30,000 33 मैने में करना पड़ेगा और नहीं तो एक स्मार्ट बाई में एक आपको क्या है बिल रिजिस्टर करना पड़ेगा तो एनवर्सरी ओफ होए जाएगा मगर मेरा जो एकाउंट है उसमें कोई भी चार्जस नहीं लगता है तो इसके लिए मेरा लाइट टेम फ्री कोई मुझे मिल भी जाएगा और इसके साथ 15 रुपए भी मुझे मिल जाएगा क्योंकि बैंक के साथ ओफर है अभी जो मैं आपको दिखाऊंगा आप सौकिंग हो जाएगे दिखिए यह है मेरा कार्ड यह भी बिजनेस जो कार्ड उन्होंने दिया बिजनेस मानिवेक कार्ड से है टू यार्स पहले टू यार्स पहले मुझे मिला था सेम तू यार्स पहले आप खुद सोचिये दो सल के बाद बैंक फिर से मुझे एप इस डिएफ बैंक बिजनेस मानिवेक मुझे प्री रूप में दे रही है तो पहले मैं आपको एक बात बता दू कि दिखिए ओजो SDFC bank जो केट कर देती है मैं इतना यूज नहीं करती हूँ कि उसका reward point मुझे अच्छा नहीं लगते हूँ और बहुत सरी card है मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगा SDFC bank का जो मेरे पास है तो आप देखे पहले money back card जो है मैंने two साले पहले ही मुझे मिल गया था वो भी pre-approved life time free में फिर से offer दिया तो एक ऐसा बात है तो देखे नेचरली क्या करती है SDFC bank आपको option देती है क्या क्या option देती है वो मैं आपको बता दो एक option है net banking में अगर आप net banking म जाएंगे तो आप आप भी देख पाएंगे कि एक option होती है क्या option देती है तो मैं फिर से आपको जाके देखाती हूँ मैं आपको फिर से वह आप जाके मैं मेरा OTP देखे मैं आपको अभी दिखा देती हूँ फिर क्या क्या option आती है अगर आपके पास SDFC bank का कोई भी केडिर काड है तो आप ऐसे चेक कर सकती हो हर मैंने क्योंकि आपको नोटिफिकरशन नहीं भेजते है यहाँ पर जस्ट आपक आपको जनना जुरूर है अगर आपके पास रहती है तो तो अब मैं क्या करती हो अभी मैं password भी दे दिती हो तो आप रही है मेरे साथ मैंने पहले भी बताया ता इसका service अच्छा नहीं है नेट बैंकिंग में बारे में दूसरा को service बढ़िया है मैंने नेट बैंकिंग में इतना अच्छा तो देखिए यह बाला आपको option आ जाएगा तो अभी देखिए cards बाला जो option है इसमें जाई है जो cards लिखावा है इसमें जाई है अभी देखिए मेरे पास active card है उसका limit देखिए आप उसका limit है 50,000 मिला था देखिए active card मेरे पास एई सेम card है तो छोड़ दीजिए इसमें दीए बाही तरफ देखिए इसमें inquiry request है इसमें दीए request में आप क्लिक कीजिए तो अभी देखिए यहापे आपको credit limit enhanceable के एक option में लगा इसको आप कीजिए तो आपको card number चूस करने के क्या है HDFC bank के पास एक request चला जाती है कि ए जो है customer उन्होंने request डाला है credit limit के लिए तो ओ लोग देखेंगे आपका अगर आपको मिलता है तो ओ लोग आपको notification जीए ऐसे करके आप हर मैने कोसिस की यार का limit इंक्रिस करने के लिए और एक बात इसके साथ देखिए अगर आपको अगर मैं यह offer जो उन्होंने दिया अगर मैं ले ले लेती हो तो इसमें फायदा क्या है लुक्सन क्या है पहले फायदा मुझे क्या मिलेगा मेरा limit जो है ओ इंक्रिस हो जाएगा कैसे आप बताएं के सर आपको कैसे पता चलेगा क्या आपका limit इंक्रिस क्योंकि देखिए टू यर्स पहले मेरा civil score उतना ज्यादा नहीं था मगर आज जो civil है वो बहुत ही अच्छा है क्योंकि टू यर्स पहले मुझे मालूमी नहीं था कैसे civil score को इंक्रिस करना है कैसे जब जब मैं जितना यूज करूंगो कार्ट इतना भी मेरा civil अच्छा हो जाएगा और अभी बहुत सरी फैक्टर है मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगा civil score कैसे आप सुपर फास्ट तरीका से आपको civil score इंक्रिस कर सकते तो मेरा civil score अच्छा है तो बैंक मुझे 100% 50K क से वह अभी फिलाल अच्छा है क्योंकि टू यार्स पहले मुझे HDFC बैंक में कुछ रुपया था अभी तो जाला रुपया होगा क्योंकि आपको पता ही है जितना दीन जाएगा आपको बैंक के साथ रिलेशन उतना अच्छा हो जाएगा तो मैं इसलिए मान लेते हूं कि यह जो कार्ड है इसमें 100% मुझे क्या है लिमिट अच्छा मिल जाएगा और नया कार्ड भी है और क्या एक कार्ड और उसके बाद देखी इसका जो है आपको बताया फायदा अभी लुक्सन क्या है अभी देखी लुक्सन अब अगर मैं इस कार्ड को एक्टिवेट कर लेत पहला बरा कार्ड जो है जिसका हमिट काम है उसको फूस कर देंगे और उसमें मेरा लुक्सन हो जागा banking मेरा सिबिल में बहुत एफेक्ट हो जागा कैसे क्योंकि ओ मुझे सिविल में दिखा रहे एक two years old दिखा रहे थे और क्या है यह नियावला है और इसको लेने के लिए एक inquiry भे होगा hard inquiry भे होगा उसमें भी सिविल स्कोर गीर जाएगा क्योंकि मैंने सिविल में दिखाएंगे निया कार ले आ है उसके लिए सिविल गेर जाएगा और और क्या है दुसरा जो है मेरा जो seniority है ओ भी loss हो जाएगा इसलिए मैं एक कार्ट नहीं लूँँगा तो आप मेरा वीडियो के comment में बताएए मैंने सही किया कि गलत किया और एक बात अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके पास flip card के कोई भी कार्ड है तो आप एक problem में फस जाएंगे क्योंकि flip card एक्सिस बैंक के इट कारे बहुती बुरा एक update आया है अपडेट नहीं एक मैं आपको प्रूब लाइफ प्रूब के साथ दिखाऊंगा तो अगले वीडियो आप जरूर देखना ओके थैंक्यू